आज हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं इलेक्टोन के बारे में इसमें हम यहाँ पर पढ़ेंगे किसकी डिस्कवरी कैसे हुई और यहाँ पर किस ने करी तो जो यहाँ पर discovery of electron है वो हमारे हैं पर किस ने किया था जे जे थॉम्सन ने किया था और इनका जो यहाँ पर पूरा नाम होता है वो हमारे हैं पर क्या होता है जॉसिप जोन फॉम्सन तो मैं यहाँ पर short form में लिख दिता हूँ जे जे थॉम्सन और इन्होंने यहाँ पर कब खोज करी थी वो भी मैं यहाँ लिख दिता हूँ इन्होंने यहाँ पर 1897 में electron की क्या करी थी खोज करी थी और यहाँ पर जो इन्होंने electron की खोज करी वो यहाँ पर इस experiment के जर्या करी जो आपको यहाँ पर सामने diagram में दिख रह पूलेंगे किया बोलेंगे यहाँ पर कैथोड रे डिस्चार्ज्ची मिनें इसमें , इसलिए बोल है कि कि यहाँ पर रियर अफ देता हूँ, यह हमारे यहाँ पर क्या है, cathode ray discharge tube, तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, इसका नाम यहाँ पर cathode ray इसलिए रखा गया, क्योंकि यहाँ पर rays of light निकलेगी, वो यहाँ पर cathode से anode की तरफ निकलेगी, अब देख लेते हैं यहाँ पर discharge tube है, इसमें यहाँ पर क्या क्या चीज़ी होती हैं, तो इसमें हमारा दो carbon road लगे होते हैं, जिसको हम यहाँ पर cathode और anode बोलते हैं, cathode पर हमारे यहाँ पर negative charge होता है, और anode पर हमारा यहाँ पर positive charge हो रहा है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, और इसके अंदर यहाँ पर क्या होता है, gas present होती है, हम चाहे तो यहाँ पर कोई सी भी gas ले सकते हैं, normally हम यहाँ पर hydrogen और mercury gas लेते हैं, अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हो, इस gas को यहाँ पर क्या करेंगे, vacuum के जरीए, इसके अंदर का जो pressure है, वो यहाँ पर क्या कर लिया जाएगा, कम कर ल है, high voltage generator से connect करने से यहाँ पर होगा क्या है, जो particles है, वो काफी TG से यहाँ पर क्या होंगे, flow करेंगे, जैसे ही हम यहाँ पर high voltage generator को connect करते हैं, जो इसके अंदर के जो particles है, वो यहाँ पर काफी TG से किस की तरफ जाएंगे, यहाँ पर anode की तरफ जाएंगे, क्योंकि जो यह पर क्या हमारा negative to positive side है और यहाँ पर मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा तो जैसा कि आपको यहाँ पर diagram में दिख रहा होगा कि यहाँ पर एक तरह की green color की glow जलेगी और यह जो green pathode rays है वह यहाँ पर क्या होंगी इससे पास करने लगेंगी और जो पीछे यहाँ पर किस कलर का होगा, वो यहाँ पर ग्रीन कलर का ग्लो होगा, वो किस वज़े से उपर आ है, क्योंकि यहाँ पर जो cathode rays है, वो यहाँ पर एनोड के पीछे यहाँ पर क्या और यह टकरारी है, और इस टकराव के वज़े से यहाँ पर क्या होगा, एक तरह का ग्लो जलेगा, औ उससे पहले हमें यहां पर नहीं दिखाई देगा, अगर हम यहां पर एनॉड में यहां पर छीद नहीं करते हैं, पर्फोरेटी नहीं करते हैं, तो यहां पर क्या होगा, बीच में एक तरह की यहां पर लाइट जलती हुई दिखाई देगी, और वो भी हमें यहां पर ग्रीन व्हे अगर हम यहां पर पositiv पॉसिट इस और आर्ट TRACTY से बना होटा है जिसके वगे से यहाँ पर deflection टाली तो यहां पर यहington फ्कोन आगर यहाँ पर होने लगेंगे अगर हम यहाँ पर अगर हम यहाँ पर positive की जिगा अगर negative negative करते हैं, तो यहाँ पर क्या होंगे, रैपेल होंगे और यहाँ पर is set bent होने लगेंगे, और is set की यहाँ पर क्या होगी, deflection दिखाने लगेंगे, तो hope आपको यहाँ पर discovery of electron के बारे में पता चल गया होगा, अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं इसके characteristics की, तो characteristics मतलब यहाँ पर जो electron में यहाँ पर क्या विशेष्टाई होती है, क्या खासियत होती है, तो इसमें यहाँ पर दो विशेष्टाई होती है, एक तो इसका यहाँ पर हमें पता होने चाहिए कि mass कितना होता है, और जो इसका कितना मास होता है और हम इसको कैसे लिखेंगे तो जो यहाँ पे mass of an electron होता है वो यहाँ पे 1 upon 1840 times 1 upon 1840 times of mass of hydrogen atom होता है कितना होता है 1 upon 1840 times of mass of hydrogen atom यह hydrogen atom क्यों बोला हमने क्योंकि hydrogen atom का mass हमारे proton जितना ही होता है तो हम यहाँ पे hydrogen की जिगा हम यहाँ पे proton भी लिख सकते थे तो यह हमारा कितना होता है 1 upon 840 times of mass of hydrogen atom और यहाँ पे proton लिख सकते हैं अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके absolute mass की तो जो इसका absolute mass होता है वो हमारे यहाँ पे कितना होता है इसका जो यहाँ पे absolute mass होता है वो हमारे यहाँ पे होता है 9 into 10 की power minus 28 gram होता है काफी कम होता है और जब भी हम यहाँ पे किसी भी element का mass लेते हैं तो उसमें हम electron को यहाँ पे negligible लेते हैं क्योंकि यह काफी कम होता है इसको हम ले या ना ले ये बिल्कुल ना के बराबर ही होता है अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इसके charge of an electron की तो इस पे यहाँ पे कितना charge रहता है तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ charge of an electron तो electron पे जो हमारा यहाँ पे charge होता है आपको पता होना चाहिए वो हमारा रहता है यहाँ पे 1.6 into 10 की पावर minus 19 कुलम होता है तो कुलम यहाँ पे जो होता charge की unit होती है इसलिए मैं यहाँ पे इसको कुलम लिख रहा हूँ आपको पता होना चाहिए कि जो charge की unit होती है उसको हम किसे denote करते है कुलम से करते है और जो यहाँ पे charge electron पे रहता है वो यहाँ पे क्या रहता है negative charge रहता है क्या रहता है यहाँ पे negative charge रहता है होग आपको यहाँ पर इसके characteristics समझ में आ गए होंगे अब हम अपने next topic में बात करेंगे discovery of proton की तो अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं proton के बारे में कि इसके discovery यहाँ पर किस ने करी और कैसे करी तो सबसे पहले हम यहाँ पर discovery of proton की बात कर लेते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले किस ने करी तो सबसे पहले जो यहाँ पर existence protons का ढूंडा था वो यहाँ पर किस ने ढूंडा था वो यहाँ पर E goldstein ने ढूंडा था और जो यहाँ पर इनका पूरा नाम होगा वो यहाँ पर क्या होगा यूगन goldstein तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यूगन गोल्डिस्टीन, और इन्होंने जो यहाँ पर खोज करी थी, वो यहाँ पर किस की करी थी, प्रोटोन की करी थी, और कब करी थी, वो भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, इन्होंने यहाँ पर करी थी, 1886 में, कब करी थी, 1886 मे short form में इनको यहाँ पर ए गोल डिश्टीन बोला जाता है या normally गोल डिश्टीन भी लिखा जाता है तो यहाँ पर जो existent ढूंडा था वो यहाँ पर गोल डिश्टीन ने ढूंडा था और इसके बाद जो यहाँ पर खोज करी थी और वो यहाँ पर नुकलियस के अंदर होता है वो भी इनोंने यहाँ पर बताय था तो अब ही हम यहाँ पर बात कर लेते हैं यूगन गोल डिश्टीन की इनोंने यहाँ पर प्रोटोन की discovery कैसे करी तो इनोंने भी यहाँ पर क्या करा था discharge ट्यूब से ही इनकी खोज करी थी किसकी प्रोटोन की और मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि discharge ट्यूब में यहाँ पर क्या क्या चीजे होती है यहाँ पर हमारा cathode होता है anode होता है cathode पर negative charge होता है anode पर positive charge होता है इसमें एक vacuum pump connected होता है क्यों connected होता है कौन से gas ली गए थी इसके अंदर hydrogen gas ली गए थी अब आगे होगा क्या इसको मैं अच्छे से explain कर देता हूँ जैसे ही हम यहाँ पर high voltage generator को connect करेंगे तो यहाँ पर होगा क्या जैसे ही यहाँ पर cathode race का electron hydrogen gas के electron से टकराएगा तो वो यहाँ पर क्या करेगा hydrogen gas के electron को वहाँ से remove कर देगा और hydrogen gas में सिर्फ क्या बचेगा proton बचेगा और जैसे ही वो जो proton बचेगा वो यहाँ पर क्या होगा cathode race की तरफ attract होगा क्यूंकि आपको पता जो positive charge और negative charge है वो आपस में क्या होते attract होते है इसलिए यहाँ पर anode race है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जो positive particles है वो यहाँ पर किस side जा रहे है वो हमारे यहाँ पर cathode side जा रहे है और अगर मैं इसके पीछे यहाँ पर zinc sulfide की coating कर देता हूं या fluorescent की coating कर देता हूं तो इसके पीछे हमें यहाँ पर red glow दिखाई देगा coating करने से पहले हमें यहाँ पर cathode में छोटे छोटे यहाँ पर क्या करने पड़ेंगे whole करने पड़ेंगे जिसके वज़े से जो यहाँ पर anode race है वो यहाँ पर इसमें pass कर पाएं और पीछे यहाँ पर coating से टकराके और वहाँ पर glow दिखा पाएं तो इसके यहाँ पर coating पर टकराने पर कौन सा glow होगा यहाँ पर red glow होगा और यहाँ पर होगा क्या जह हमने यहाँ पर electron की खोज करी थी तो वहाँ पर हो क्या रहा था cathode से anode की तरफ रेज जा रही थी पर यहाँ पर इसके opposite होगा इसमें यहाँ पर anode से cathode की तरफ जाएंगी और hydrogen जो gas का यहाँ पर क्या होथा proton था वो यहाँ पर cathode की side attract होगा अगर हम यहाँ पर cathode पर छोटे छोटे hole कर देते हैं तो जो वहाँ पर anode rays जा रही थी वो यहाँ पर red glow दिखाएंगी अगर हम यहाँ पर इसके पीछे coating कर देते हैं और इसके पीछे जो हम coating करेंगे वो हम यहाँ पर किसकी करेंगे zinc sulfide की करेंगे किसकी करेंगे यहाँ पर zinc sulfide की करेंगे और coating करने से हमें यहां पर पता चलेगा कि यहां पर क्या हो रहा है anode से cathode की तरफ कोई ray यहां पर जा रही है अब हमें यहां पर पता कैसे चला कि यह जो यहां पर जा रहा है वो यहां पर proton है क्योंकि हमें पता है कि जो proton है उस पर positive charge होता है और अगर मैं यहां पे इसमें Magnetic Field इंट्रोड्यूस करवाता हूं, अगर मैं यहां पे Positive Charge यहां पे Introduce करवाता हूं, तो जो यहां पे Anode Raise है, वो यहां पे क्या होंगे, Repel होंगे और यहां पे Downward Direction में Move करने लगेगी, अगर मैं यहाँ पर positive की जिकर negative charge introduce करवाता हूँ तो वो यहाँ पर क्या होगी attract होने लगेगी जिसके वज़े से हम मैं यहाँ पर पता चल जाएगा कि proton पर यहाँ पर क्या होता है positive charge होता है और वैसे अगर मैं यहाँ पर कोई भी magnetic field introduce नहीं करवाता हूँ जो यहाँ पर anode rays है वो बिल्कुल straight line में क्या करेंगी flow करेंगी वो आपको यहाँ पर discovery of proton के बारे में समझ में आ गया होगा अगर फिर भी कोई doubt रह जाता है तो आप comment section में comment कर सकते हैं अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ इसके characteristics की इसके यहाँ पर क्या विसेश्था होती है अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं characteristics of a proton की तो इसमें यहाँ पर दो characteristics हैं दो विसेश्था हैं एक तो हम यहाँ पर इसके mass की बात करेंगे और दूसरा हम यहाँ पर इसके charge की बात करेंगे तो सबसे पहले जो हम यहाँ पर बात करेंगे वो इसके यहाँ पर किसकी बात करेंगे मास की बात करेंगे तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ मास ओफ आ प्रोटोन अब हमें यहाँ पर पता होना चाहिए कि प्रोटोन पर कितना मास होता है तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताना चाओंगा जो यहाँपे proton का mass होता है वो यहाँपे hydrogen atom के बराबर होता है तो first part में हम यहाँपे लिख सकते है Mass of proton is equal to mass of hydrogen atom तो normally मैं यहाँँपे लिख लेता हूँ mass of proton इसके बराबर होता है यहां पे hydrogen atom के बराबर होता है, तो normally mass of proton equal to hydrogen atom, क्योंकि जो hydrogen atom होता है, इसमें यहां पे neutron नहीं होता, इसमें सिर्फ electron और proton होता है, और वो भी single single होता है, तो इसलिए यहां पे mass of proton hydrogen atom के बराबर होगा, second जो point है यहां पे, वो यहां पे जो mass of hydrogen atom है, वो कितना होता है, one atomic mass unit के बराबर होता है, और इसका जो यहां पे relative mass होगा, वो भी हमारा यहां पे क्या होगा, one atomic mass unit के बराबर होगा, तो normally हम यहां पे लिख सकते हैं, इसका जो हमारा यहां पे relative mass होता है, इसका जो यहां पे relative mass ह होता है proton का वो हमारे यहां पर क्या होता है वन यू होता है यू मतलब यहां पर इसको M U बोला गया है AMU atomic mass unit तो normally short form में हम इसको यहां पर क्या लिखते हैं 1 U लिखते हैं और हमने यहां पर जब mass of यहां पर electron में पढ़ाता तो वो यहां पर क्या था 1 upon 1840 times of hydrogen atom और यहां पर proton के बराबर था तो इसका मतलब यहां पर proton क्या होगा 1840 times larger होगा electron से तो हम यहां पर लिख सकते हैं proton is proton is 1840 times of electron वो इससे इतना यहां पर क्या होगा बड़ा होगा क्योंकि electron यहां पर 1 upon 1840 times था और last में जो इसका absolute mass होगा वो हमारा यहां पर क्या होगा वो हम भी लिख ले थे हैं इसका जो यहां पर absolute mass होगा वो हमारा यहां पर होगा 1.6 into 10 की power minus 24 ग्राम होगा और यह electron से काफी ज़्यादा है देखा जाए तो और अब हम यहां पर बात कर लेते हैं इसके charge की तो second point जो हम यहां पर बात करेंगे वो हम यहां पर बात करेंगे charge of a proton की तो वो मैं यहां पर लिख लेता हूँ charge of a proton proton पर यहां पर जो normally charge होता है वो यहां पर electron के बराबर होता है बट जो difference होता है वो यहां पर किसका difference होता है वो यहां पर charge का difference होता है जो electron पर charge होता है वो यहां पर negative charge होता है और जो proton पर होता है वो यहां पर क्या होता है positive charge होता है तो हम यहां पर लिख सकते हैं जो उस और कुलम यहाँ पर क्या होता है? चार्ज की यूनिट होती है यह आपको ध्यान में रखना होगा तो 1.6 x 10 की पावर माइनस 19 कुलम होगा और जो इसका यहाँ पर relative charge होगा वो यहाँ पर क्या होगा? positive 1 होगा और electron का जो यहाँ पर relative charge था वो यहाँ पर negative था और यह यहाँ पर positive रहता है तो इसको यहाँ पर लिख देते है positive 1 होगा और जो यहाँ पर charge और proton है वो यहाँ पर क्या होगा? equal होगा और opposite होगा किसके electron के? जैसे कि मैं आपको पहले ही बताया था तो hope आपको यहाँ पर characteristics और discovery आपको समझ में आ गई होगी अब हम आगे पढ़ेंगे neutron के बारे में अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं neutron के बारे में कि neutron यहाँ पर क्या होता है? इसके discovery यहाँ पर किसने करी थी? तो इसकी जो यहाँ पर discovery हुई थी वो यहाँ पर elements के जो यहाँ पर mask लेने की वज़े से हो पाई थी तो यहाँ पर एक ऐसा hydrogen element यहाँ पर क्या होता है? neutron present नहीं होता है बाकी elements में यहाँ पर neutron present होता है और मैं यहाँ पर बात करूँ अगर hydrogen के atomic masking तो वो यहाँ पर proton के बराबर होता है और बाकी elements के अगर atomic mass के बात करूँ तो वो यहाँ पर क्या होता है sum of neutron plus proton होता है तो यहाँ पर बाकी element के mass को calculate करते करते यहाँ पर neutron की खोज होई थी तो अगर मैं यहाँ पर जैसे कि इसको example से समझेंगे जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ carbon atom की किसकी बात करता हूँ यहाँ पर carbon atom की carbon atom का जो यहाँ पर atomic number होता है वो यहाँ पर क्या होता है 6 होता है क्या होता है इसका atomic number 6 होता है इसका मतलब यहाँ पर proton present होगा वो यहाँ पर क्या होगा 6 proton present होगा और जो यहाँ पर electron भी present होगे वो भी यहाँ पर क्या होंगे six electron ही present होंगे but electron का जो mass होता है वो यहाँ पर negligible होता है उसको हम यहाँ पर लेते ही नहीं है क्या इसको हम यहाँ पर नहीं लेते तो इसको यहाँ पर लेते यह हमारा क्या होता है negligible होता है इसको हम नहीं लेते और वैसे actual में देखा जाए तो carbon atom का जो atomic mass होता है वो यहाँ पर क्या होता है 12 atomic mass unit होता है तो इसका यहाँ पर atomic mass 12 EMG हुआ कैसे तो इसको यहाँ पर पता करने के लिए इसकी कोच किस ने करी James Cadwick ने करी bob primo कि Tax तो मैं इनका यहाँ पर पहले नाम लिख दीता हूँ किस ने करी थी James Cadwick ने की थी Chadwick कै लो Chadwick कर हो वो अपनी साथ से प्रणाउंस कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर James Cadwick बोलता हूँ तो James Cadwick ने कब करी थी 1932 में करी थी और जो यहाँ पर यह neutron की खोज कर पाई थे, वो यहाँ पे atomic mass निकालने के वज़े से ही कर पाई थे, अब यहाँ पर जैसे कि बात कर रहे थे हम carbon atom की, तो carbon atom में यहाँ पे 6 proton होते हैं, 6 electron होते हैं, इसका जो atomic mass होता है, वो यहाँ पे 12 होता है, वो यहाँ पे किस वज़े से होता है, क्योंकि जो carbon atom होता उसमें 6 क्या होता है, यहां पर neutron और present होता है, क्या होता है, 6 neutron और present होता है, और किसी भी हम यहां पर atomic mass को पता करने के लिए, उसको हम यहां पर क्या करते हैं, proton प्लस neutron करते हैं, जिस वज़े से यहां पर neutron की खोज हो पाय थी, और जो neutron की खोज हुई थी, वो यहां पर सबसे में आ गया होगा कि neutron की कोच कैसे ह bit तो neutron की इस यहाँ पिव just की होई किति कि यहां पर कि अगर किसी का भी वो इहां पर atomic मास निकालते थे तो वह 16 थे कि यहांपर प्रोटोन से ज्यादा कैसे हो रहा है तो उन्हों यहाँ पर पता चला कि यहाँ पर जो atom होता है, इसमें electron और proton के अलावा भी यहाँ पर कुछ और चीज होती है, तो उन्होंने यहाँ पर क्या पता करा कि यहाँ पर neutron भी present होता है, और जो यहाँ पर neutron पर charge होता है, वो यहाँ पर neutral होता है, तो यहाँ पर एक और च क्या होता है negative होता है अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं इसके characteristics के तो अब हम यहाँ पर बात कर लेते characteristics of a neutron की तो यहाँ पर भी इसकी दो characteristics हो थे जैसे यहाँ पर electron और proton में था इसमें पहला जो characteristics होगा वो यहाँ पर मास का होगा और second जो होगा वो इसके charge के उपर होगा तो सबसे पहले जो हम यहाँ पर बात करेंगे वो हम यहाँ पर किसकी बात करेंगे मास की बात करेंगे तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ mass of a neutron तो neutron का जो यहाँ पर mass होता है वो यहाँ पर कितना होता है वो यहाँ पर proton के बराबर होता है क्योंकि देखा जाए अगर हम यहाँ पर helium की बात करते है तो helium का जो atomic number होता है 2 होता है और जो इसका atomic mass होता है वो यहाँ पर क्या होता है 4 atomic mass unit होता है तो इसका मतलब वहाँ पर क्या होता है, दो proton present होते हैं, और दो ही neutron present होते हैं, तो इसका मतलब जो दोनों का यहाँ पर क्या होगा, mass होगा, वो यहाँ पर बराबर होगा, तो इसलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, mass of a neutron किसके बराबर होगा, mass of neutron जो बराबर होगा, वो य यहां पर helium लेता हूँ, helium का जो atomic number होता है, वो यहां पर क्या होता है, 2, 2 इसका यहां पर क्या है, इसका atomic number है, और atomic number जो proton के बराबर ही होता है, तो normally इसमें यहां पर क्या होंगे, two proton होंगे और दो ही यहाँ पर क्या होंगे electron होंगे और electron को तो हम बिल्कुल ना के बराबर लेते तो इसको यहाँ पर लेना बेकार है और दो यहाँ पर क्या होंगे neutron present होंगे, क्या present होंगे neutron, जिसके वज़े से जो helium का atomic mass होगा helium का जो यहाँ पर atomic atomic mass होगा, वो हमारा यहाँ पर कितना होगा, 4 atomic mass unit, तो इसको यहाँ पर 4u लिखो, या amu लिखो, बात बराबर ही होगी, अब बात कर लेते हैं, इसके यहाँ पर relative mass की, तो जो इसका यहाँ पर relative mass होगा, वो नहीं यहाँ पर negative होगा, नहीं यहाँ पर positive होगा, यह यहाँ पर क् लेंगे 1U, कितना होगा इसका relative mass, 1 atomic mass unit के बराबर होगा, अब बात कर ले थे इसके absolute mass की, तो absolute mass यहाँ पर normally किसके बराबर होना चाहिए, हमारा proton के बराबर होना चाहिए, तो absolute mass यहाँ पर कितना होगा, 1.6 into 10 की power minus 24 gram होगा, अब यहाँ पर बात कर ले थे second point इसके charge की, तो यह यहाँ पर proton पर charge होता है, वो हमें यहाँ पर पता होना चाहिए, तो जो यहाँ पर proton पर charge होता है, वो यहाँ पर क्या होता है, बिल्कुल neutral होता है, तो यहाँ पर हम लिख सकते है, neutron has no charge, इस पर यहाँ पर क्या होता है, कोई भी charge नहीं होता, तो hope आपको यहाँ पर इसके characteristics और इसकी discovery के बारे में समझ में आ गया होगा, अब हम चलते हैं अपने next topic के तरफ, अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे Thomson's model of an atom के बारे में, कि जो यहाँ पर Thomson's model है, वो यहाँ पर क्या कहता है, atom के बारे में, इस से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, Thomson's model of an atom से पहले, यहाँ पर जो theory चलती थी, वो यहाँ पर क्या चलती थी, डेल्टन्स atomic theory, और यह काफी सालों तक चलती रही, और डेल्टन्स atomic theory में यह था, कि जो यहाँ पर atom है, उस से यहाँ पर छोटा particles कुछ भी नहीं है, atom यहाँ पर indivisible है, बाद में हमें यहाँ पर पता चला, कि जो atom है, उसको हम यहाँ पर divide कर सकते हैं, उसके सब atomic particles होते हैं, लाइक यहाँ पर electron, proton और neutron, neutron की खोज भी यहाँ पर क्या होई थी, सबसे बाद में हुई थी, उससे पहले यहाँ पर electron, proton की हुई थी, बाद में यहाँ पर किसकी हुई थी, neutron की हुई थी, और जो हम यहाँ पर atomic mass calculate करके चलते हैं, वो यहाँ पर proton plus neutron का करके चलते हैं, इससे पहले यहाँ पर कौन सी थोरी चल रही थी, deltons atomic theory और उसके इसाब से यहाँ पर atom ही सबसे छोटा particles था उसके बाद हमारा जो यहाँ पर जे जे थोंसन है उन्होंने यहाँ पर structure of atom को थोड़ा यहाँ पर explain किया उन्होंने यहाँ पर बताया कि यहाँ पर क्या होता है हमारा electron भी present होता है और proton भी present होता है neutron की कोज यहाँ पर James Cadwin ने करी थी 1932 में और जो यहाँ पर G.G. Thompson ने electron की कोज करी थी वो यहाँ पर करी थी 1897 में और इनके हिसाब से जो यहाँ पर atom का structure होता था वो यहाँ पर कुछ इस परकार होता था जैसे कि आपको यहाँ पर right side diagram में दिख रहा होगा तो अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है an atom consists of a positively charged sphere and electrons are embedded in it इनके हिसाब से यहाँ पर क्या होता है कि जो यहाँ पर क्या होता है बाकी का जो sphere होता है जैसकि आपको यहाँ पर मैं watermelon के example से समझाना चाहूँगा कि जो आपको यहाँ पर right color के लिख रहा है इनके हिसाब से यह हमारा यहाँ पर क्या होता था proton होता था positively charged particles होता था और यहाँ पर आपको watermelon में यहाँ जो इसके bees लिख रहे हैं उनके हिसाब से यहाँ पर क्या होते था प्रोते थे अभी हम यहाँ पर Thomson model के बात करें तो हम अभी देखते हैं इनके इसाब से क्या structure था atom का तो इनके इसाब से जो structure of atom था वो हम यहाँ पर watermelon के example से समझ सकते हैं जो यहाँ पर आपको लाल करकर दिख रहा होगा वो हमारा यहाँ पर positive था मतलब वो यहाँ पर क्या था proton था और जो इसके बीज है वो यहाँ पर क्या है इसके electron है इसको यहाँ पर क्या बोलते हैं J.J. Thomson plum pudding model भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको J.J. Thomson plum pudding model भी बोलते हैं क्योंकि जो pudding होता है उसमें यहाँ यहाँ पर electrically neutral, तो यहाँ पर Thomson model की हिसाब से, जो यहाँ पर atom होते हैं, उसमें positive charge भी होता है, और negative charge भी होता है, और दोनों यहाँ पर जो charge होते हैं, वो यहाँ पर क्या होते हैं, जिसके विज़े से जो यहाँ पर atom होता है, वो यहाँ पे क्या होता है 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 कुलम positive charge होता है अगर हम यहाँ पे proton की बात करें और electron का charge में यहाँ पे same होता है but वो यहाँ पे क्या होता है negatively charge होता है जिसके वज़े से इनका जो magnitude है वो यहाँ पे क्या है equal है और जिसके वज़े से यह electrically मुझे comment करके बता सकते हैं अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं आगे Rutherford's model की अब जो हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा यहाँ पे Rutherford's experiment के बारे में Rutherford's experiment से ही हमें यहाँ पे पता चला था कि जो यहाँ पे atom होता है उसके बीच में यहाँ पर क्या होता है? Nucleus present होता है तो Rutherford Experiment को हम यहाँ पर Discovery of Nucleus बोले तो यहाँ पर कोई गल्द बात नहीं होगी तो हम यहाँ पर इसको लिख लेते हैं Discovery of Nucleus क्योंकि यहाँ पर Nucleus की कोज यहाँ पर Rutherford Experiment के वज़े से ही हो पाई थी तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं Discovery of Nucleus इससे पहले हमें यहाँ पर पता होना चाहिए आपको यहाँ पर दिख रहा होगा Alpha Particles यह Alpha Particles actually में होते क्या हैं? आपको यहाँ पर दो Positive Charge दिख रहे होंगे सब में तो जो Alpha Particles होते हैं वो यहाँ पर क्या होते हैं? Positively Charged Particles होते हैं जिसमें यहाँ पर क्या होता है? Two Units of Positive Charge होते हैं या Two Units of Proton होते हैं प्लस Two Units of यहाँ पर क्या होते हैं? Neutron होते हैं क्या होते हैं? Two Units of Neutron और एक तरह से यहाँ पर जो Alpha Particles दिख रहे हैं यह हमारे किसके हैं, helium के हैं, helium ही यहां पर एक ऐसा element है, जहां पर 2 proton प्लस 2 neutron present होते हैं, और जैसे कि आपको यहां पर 2 positive charge दिख रहे हैं, वो यहां पर helium के वज़े से ही दिख रहे हैं, और alpha particles में हम यहां पर helium को ही use करेंगे, या कह सकते जो Rutherford का experiment है, हमने यहां पर alpha particles जो लि gold foil लिया है, उसके यहां पर क्या है, यह atoms है, अब इस experiment को यहां पर कैसे किया गया है, इसमें जो alpha particles है, वो काफी TG से bombard किये गए हैं, किसमें, gold foil पे, किसमें किये गए हैं, gold foil पे, तो जो यहां पर gold foil के atoms हैं, उसमें हम यहां पर क्या करेंगे, alpha particles को bombard करवाएंगे, और देखेंगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है तो जैसे कि आपको यहाँ पर डाग्राम में देख रहा होगा हमने यहाँ पर beam of alpha particles को यहाँ पर क्या करी release करी और जैसे यहाँ पर release करी तो यहाँ पर सबसे पहले small deflection दिख रहा है अब यह जो small deflection है वो यहाँ पर किस वज़े से हो पा रहा है क्योंकि आपने देखा होगा कि helium के पास यहाँ पर क्या positive charge particles है अगर positive positive charge particles आपस में टकराएंगे तो यहाँ पर क्या होगे रिपेल होगे तो आपर देखा कि यहाँ पर क्या होगे nucleus यह जो middle part है यह हमारा nucleus है बट हमें पहले नहीं पता था कि यहाँ पर बीच में nucleus है Rutherford Ford के experiment से पहले तो यहाँ पर होगा कि जो alpha particles है वो यहाँ पर gold foil के nucleus के पास से जाएंगे तो उसके पास से जाने पर यहाँ पर small deflection होगा क्या होगा small deflection यह deflection यहाँ पर काफी small है क्योंकि यहाँ पर जो alpha particles है वो nucleus से थोड़ा दूर से गुजरे थे जिसके विसे जो deflection है वो थोड़ा कम है और यहाँ पर क्या होगा जो alpha particles है इस वाले में, इसमें यहाँ पर क्या हो रहा है, large deflection हो रहा है, क्या हो रहा है, यहाँ पर large deflection, यहाँ पर large deflection इसलिए हो रहा है, क्योंकि जो alpha particles है, वो nucleus के काफी path से टकराए हैं, काफी path से टकराने से, इसके वज़े से यहाँ पर large deflection हो रहा है, और कुछ alpha particles ऐसे होंगे, जो यहाँ पर बेकुल nucleus के बीचों बीच टिकराएंगे और वो वापसी यहाँ पर back हो जाएंगे क्या होंगे turn back जैसे कि आपको यहाँ पर दिखरा होगा और यहाँ पर जातर जो alpha particle से वो यहाँ पर सीधे ही निकल जा रहे हैं तो इन सबसे हमें यहाँ पर क्या conclusion मिला वो हम यहाँ पर देख लेते हैं सबसे पहला जो हमें यहाँ पर conclusion मिला कि जो यहाँ पर nucleus है वो यहाँ पर क्या positively charge है कैसे पता चला क्योंकि positive positive charge ही यहाँ पर क्या होते है repel होते हैं, जिसकी वज़े से यहां पर deflection show रहा है, तो हम ह snippet लिख सकते हैं, जो यहां पर middle में जो हमारा nucleus है यहां पर nucleus of an atom लिख सकते हैं, nucleus of an atom nucleus of an atom अपर deflection जब ही साब होगा जब यहां पर positive positive charge आपस में टकराएंगे क्योंकि Faraday's low के हिसाब से जो positive positive charge होते हैं वो यहाँ पर repel करते हैं positive negative attract करते हैं और negative negative यहाँ पर repel होते हैं अब second जो हमें यहाँ पर conclusion मिला वो यहाँ पर यह मिला कि जो nucleus है वो काफी dense है मतलब इसमें यहाँ पर कोई hole नहीं है क्योंकि यहाँ पर क्या हो जब बीच में alpha particles टकर आया तो वो बिल्कुल वापसी आ गया वापसी आने के वज़े से हमें यहाँ पर पता चला जो nucleus है वो यहाँ पर काफी dense है और hard है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं very dense and hard यह इसका यहाँ पर conclusion है यह एक चीज़ आप लिख सकते हैं यहाँ रूथरफोड alpha particles से हमें यह सारी चीज़े पता चली अब यहाँ पर बात कले थे third point की जो तीसरा यहाँ पर हमें conclusion मिला कि जो nucleus of an atom है वो यहाँ पर काफी small है जो यहाँ पर nucleus है वो यहाँ पर काफी small है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं nucleus of an atom is very small कैसे पता चला कि यहाँ पर काफी small है जो यहाँ पर nucleus है क्योंकि यहाँ पर जादा तर जो alpha particles है वो यहाँ पर स पढ़ा है और इन दोनों के बीच में काफी free space है तो इससे हमें यहाँ पर पता चलता है जो यहाँ पर atom का जो nuclear से वह यहाँ पर क्या है काफी छोटा है वोग आपको यहाँ पर रूथर फोर्स experiment के बारे में समझ में आ गया होगा अगर फिर भी कोई problem रह जाती है तो मुझे comment section में comment कर सकते हैं अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं इसके next topic की अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं यहाँ पर पढ़ लेते हैं अटम कंसिश्टी आफ़ पॉजिटिव लिचार्ज डैंस एंड वैरी इस्मॉल नुकलियस कंटेनिंग औल दा प्रोटोंज एंड नूट्रोंज यह हमें कैसे पता चला हमने यहाँ पर रूथर फोर्स experiment किया था जहाँ पे हमने gold foil लिया था और उसमें हमने alpha particles bombard करवाए थी जिससे हमें यहाँ पर पता चला कि जो हमारा atom है उसमें nucleus present होता है और वो भी positively charge होता है positive charge जो होता है वो यहाँ पर nucleus में proton की presence की वज़े से होता है वो भी हमें यहाँ पर पता होना चाहिए वो जी बात यहाँ पर बोली गई है कि जो atom है वो यहाँ पर क्या है positively charge है DANS है काफी घना है और उसका जो Nucleus है वो यहाँ पे काफी छोटा है। हमें कैसे पता है जो उसका Nucleus है काफी छोटा है? क्योंकि वहाँ पे जो experiment किया था उसके जो alpha particles थे वो यहाँ पे जातर alpha particles straight चले जा रहे ह planes वो नucleus से यहाँ पे नहीं टकरा रहे हैं तो जिससे हमें पता चला कि जो nucleus है वो यहाँ पे काफी छोटा है और dense है अब देखते हैं आपर second point में क्या लिखा हुआ है The nucleus is surrounded by negatively charged electrons जो यहाँ पे nucleus होता है वो यहाँ पे किसके surround होता है वो यहाँ पे negatively charged electrons के surround होता है जैसे कि आपको यहाँ पे diagram में दिख रहा होगा बीच में हमारा यहाँ पे क्या है? Nucleus है और इसके यहाँ पे orbit में क्या गूम रहा है? Electron move कर रहा है क्या move कर रहा है? Electron move कर रहा है यह हमारा Rutherford models के structure के हिसाब से है अब यहाँ पे बात कर लेते third point the electrostatic attraction between the positively charged nucleus and negatively charged electrons hold the atom together अब यहाँ पे होगा क्या जो यहाँ पे nucleus है वो यहाँ पे क्या positively charged है और जो यहाँ पे electron है वो हमारा यहाँ पे क्या negative charge है और यह दोनों आपस में एक दूसरा को attract करते हैं जिसके वज़े से यहाँ पे एक तरह का atom बना बार है और यह यहाँ पे collapse नहीं हो रहे है और जो यहाँ पे fourth point है वो यहाँ पे क्या बोल रहा है an atom is electrically neutral वो यहाँ पे neutral किस वज़े से क्योंकि यहाँ पे जो positive charge है और negative charge है वो आपस में यहाँ पे क्या हो रहे है cancel out हो रहे है और यहाँ पे क्या बना रहे है neutral बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, atom को neutral बना रहे हैं, most of the atom is empty space, यह हमें यहाँ पर कैसे पता चला, जो atom बना हुआ है, उसमें काफी ज़्यादा space है, वो हमें यहाँ पर filter force experiment के वज़े से पता चला, क्योंकि यहाँ पर जो काफी alpha particles थे, वो यहाँ पर सीधे गुजर जा रहे थे, बिना यहाँ पर middle part nucleus से टकराए हुए, जिससे हमें यहाँ पर पता चलता था, कि nucleus काफी चोटा है, और बीच में यहाँ पर काफी ज़्यादा free space है, तो इसलिए हमें यहाँ पर nucleus भी बूलते हैं, और यहाँ पर क्या होता है, side में electron revolve कर रहा होता है, क्या होता है, यहाँ पर electron इसके orbit में घूम रहा होता है, तो यह हमारा यहाँ पर क्या है, electron है, यह हमारा यहाँ पर क्या है, electron है, और यह हमारा यहाँ पर nucleus है, जिसमें positively charge है, तो normally मैं इसको यहाँ पे nucleus लिख देता हूँ, ठीक्या, तो यह हमारा किसका है, यह हमारा मालो कि हमारा hydrogen atom का है, यह आपको देख रहा होगा, यह हमारा किसका है, hydrogen atom का, क्योंकि hydrogen atom में एक proton होते हैं, और एक electron होते हैं, same diagram, अगर मैं यहाँ यहाँ पे helium का बनाना चाहूँ, तो helium में यहाँ नम स्क् Br entrarot Sep में रखना होगा, तो यह आपको समझ में आ गया होगा तो कि रिटल फॉल्जoth निया पर कि address अपकर इसाब gosto का structure दिया था। अब हम चलते हैं इसके drawbacks की तरफ अब बात कर ले थे यहाँ पर drawback of Rutherford's model of the atom तो इसके यहाँ पर क्या-क्या drawbacks हैं तो सबसे जो major drawback है यहाँ पर Rutherford's model का इन्होंने यहाँ पर atom की stability के बारे में define नहीं किया गया तो stability मतलब जैसे अब्सक्री कई आपको पता है कि atom में यहाँ पर क्या होता है nucleus present होता है और यहाँ पर electron present होता है और जो neutron होता है वो यहाँ पर نucleus के क्या होता है 4 तरफ यहाँ पर revolve कर रहा होता है अगर हम यहाँ पर electromagnetic theory of physics के हिसाप से चले कोई भी जो यहाँ पर charge particles है अगर वो यहाँ पे motion में है तो वो यहाँ पे क्या करेगा अपनी energy को यहाँ पे क्या करेगा लगातार lose करेगा लगातार उसकी energy वो यहाँ पे क्या होगी खतम होती रहेगी जैसे कि अगर मैं यहाँ पे atom की बात करूँ तो atom में यहाँ पे क्या होता है nucleus के around यहाँ यहाँ पे charge particles और जो negative charge होते हैं वो यहाँ पर आपस में attract करते हैं जैसे ही यहाँ पर क्या होगा electron अपनी energy lose करेगा तो वो दिखरी दिरे क्या करेगा attract होता होता वो यहाँ पर क्या होगा nucleus की तरफ आएगा और यहाँ पर collapse होके जो atom में वो यहाँ पर खतम हो जाएंगे जबकि ऐसा नहीं होता जैसके आपको यहाँ पर diagram में दिख रहा होगा यहाँ पर ऐसे गोल गोल घूमेगा और एक ऐसा समय आगा जो यहाँ पर nucleus से टकराएगा और यहाँ पर क्या होगा खतम हो जाएगा जबकि ऐसा नहीं होत तो इसके हिसाब से यहां पर ड्रॉबैक होगा और इसकी जो यहां पर इस्टेबिलिटी है वह यहां पर नील बोहर ने बताया कि इसकी इस्टेबिलिटी कैसी है बट यहां पर रूतरपूर्ड ने नहीं बताया तो यहां पर ड्रॉबैक होगा आपको यह समझ में आ गया अब जो हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं वह हमारा यहाँ पर बोहर's model of atom बोहर model यहाँ पर एक तरह से नील बोहर भी बोला जाता है अब हम यहाँ पर बात करेंगे इस यहाँ पर जो model था इसमें इन्होंने यहाँ पर क्या क्या चीजे बताई थी तो इस atom में यहाँ पर 3 particles होंगे electron, protons and neutrons इसको यहाँ पर 3 subatomic particles बोल सकते हैं तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सबसे पहले जो इन्होंने यहाँ पर बताई था यहाँ पर बताई था कि जो atom है वो यहाँ पर 3 subatomic particles से बने हैं एक तो हमारा यहाँ पर क्या था, एक हमारा यहाँ पर electron है, second one is proton, second one is यहाँ पर क्या है हमारा proton है, and last one is हमारा यहाँ पर क्या होगा, neutron होगा, क्या होगा यहाँ पर neutron होगा, second चीज जो यहाँ पर इन्होंने बताई थी, वो हमारा यहाँ पर क्या बताई थी, जो यहाँ पर proton ह और जो यहां पर neutron है, दोनों ही यहां पर क्या होंगे, एक छोटे से nucleus में होंगे, और वो nucleus यहां पर atom के center में होगा, जैसे कि आपको यहां पर दिख रहा होगा diagram में, यह हमारा यहां पर क्या है? nucleus है और इसी nucleus में यहाँ पे हमारा क्या होगा proton भी present होगा और यहाँ पे neutron भी present होगा तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं protons and neutrons are located protons and neutrons are located are located are located in nucleus लिख देता हूं simple आप चाहे तो small nucleus लिख सकते हैं या center of the atom लिख सकते हो तो मैं यहाँ simple लिख देता हूं protons and neutrons are located in nucleus ठीक है और यहाँ पे आप लिख सकते हैं at the center of the atom भी अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूं इसके third point की जो यहाँ पे electrons होता है वो अपने fixed orbit में यहाँ पे क्या करता है move करता है और उस fixed circular path को यहाँ पे क्या बोला जाता है energy level बोला जाता है या shell बोला जाता है जैसके आपको यहाँ पे दिख रहा होगा यह हमारा यहाँ पे क्या है energy levels दिख रहा है आपको diagram में इसको यहाँ पे वो ही बोला जाता है तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, जो electrons revolve करता है, electrons, electrons revolve, electrons revolve in fixed circular path, in fixed circular path, circular path, और इसको यहाँ पर क्या बोलते हैं, इसको यहाँ पर बोलते हैं, energy level और shells भी बोल सकते हैं, मैं यहाँ पर simple, energy levels लिख देता हूँ, energy levels, और यहाँ पर चलो shells भी बोल सकते हैं, इसको यहाँ पर लिख देता हूँ, इसको यहाँ पर हम shells भी बोल सकते हैं, अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ, इसके fourth point की, fourth point यहाँ पर क्या है, जित्ता भी यहाँ पर जित्ते भी energy level है, इसमें यहाँ पर क्या होता है, fixed amount of energy ह होती है सब की यहाँ पर अलग-अलग energy होती है बट सब में क्या होती है एक fixed amount of energy होती है तो वो भी हम यहाँ पर लिख ले थे each energy level each energy level each energy level is associated with a fixed amount of energy तो यहाँ पर लिख देते हैं each energy level have a fixed amount of energy have a fixed amount of energy या it is associated with a fixed amount of energy कुछ भी लिख सकते हैं a fixed amount of energy अब यहाँ पर एक last point है इसको भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं तो यहाँ पर जो last point है वो हमारे यहाँ पर कुछ ऐसा है कि जो यहाँ पर electron अपने orbit में गूमते हैं वो यहाँ पर हमेशा गूमते रहेंगे same energy level से वो यहाँ पर कभी भी decrease नहीं होंगे तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं no change in the energy of electrons तो यहाँ पर लिख देता हूं no change in the energy of electrons वो same energy level से यहाँ पर क्या करेंगे अपने orbit में move करेंगे और जिसके विज़े से जो हमारा atom है वो यहाँ पर क्या होगा stable रहेगा और यहाँ पर हम बात कर लेती नेल बोहर्स stability की जो यहाँ पर उन्होंने stability बताई थी तो यहाँ पर जो सबसे पहला point था वो उन्होंने यहाँ पर यह बताए था कि जो यहाँ पर electrons है वो अपने यहाँ एक fixed orbit में घुमते हैं उनका fixed energy level होता है और हर एक जो orbit का होत different radius होता है जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा k का यहाँ पर different radius है फिर उसके बाद आगे हम second number पर चलेंगे l वाले पर इसका different radius है और अगर हम यहाँ पर m वाले पर चलेंगे तो इसका यहाँ पर क्या होगा different radius होगा अब बात कर लेती हैं इसके यहाँ पर second point की तो यहां पर second point में बता है था कि जित्ता भी जो electron यहां पर एक particular orbit में घुमता है उसका यहां पर क्या होता है एक particular energy level होता है मतलब particular हर एक orbit का एक particular energy level होता है जिसके वज़े से जो electron है जो orbit में घुमते हैं वो अपनी energy को lose नहीं करते हैं और जिसके वज़े से जो हमारा यहाँ पर atom है वो यहाँ पर क्या रहता है stable रहता है तो यह उनका यहाँ पर क्या था second point था तो hope आपको यहाँ पर इनकी stability के बारे में ही पता चल गया होगा और यहाँ पर boars model of atom मैं इसे पहले explain कर चुक हूँ जैसे कि यहाँ पर इसके बारे में 5 point लिख रखे हैं अगर फिर भी आपको कोई problem आती है तो आप मुझे comment section करके बता सकते हैं अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ atomic number और mass number की अगले topic में अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे वो हम यहाँ पर पढ़ेंगे arrangement of electrons in the atom जो atom बें यहाँ पर electrons की arrangement होती है वो यहाँ पर कैसे होती है और हम यहाँ पर उसको कैसे करते हां सबसे पहले हम आपको बता ना चाहूँगा जो यहाँ पर arrangement of electron होता है अलख-अलख shell में उसको हम यहाँ पर क्या बोलते है electronic configuration of the element बोलते हैं तो यहाँ पर हम normally लिख सकते हैं, examined of electrons in the atom in various shells is known as electronic configuration, तो मैं यहाँ पर लिख लिख लेता हूं, इसको हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, electronic configuration of the element, of the element बोल सकते हैं अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ कि जो यहाँ पर arrangement होती है वो यहाँ पर कैसे होती है और हम इसको कैसे कर पाते हैं अगर मैं यहाँ पर maximum number of electrons की बात करूँ तो किसी भी energy level का हम maximum number of electrons कैसे निकाल सकते हैं उसके यहाँ पर एक formula होता है और वो जो formula होता है वो यहाँ पर क्या होता है 2N square होता है क्या होता है यहाँ पर 2N square होता है और N जो होता है यहाँ पर क्या होता है energy level होता है जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा energy level N हमारा यहाँ पर क्या होता है energy level होता है, मैं यहाई पर लिख लेता हूँ and हमारा यहाई पर क्या होता है energy level होता है अगर इसमें example की बात करूँ अगर मैं यहाई आप न की value 1 लेता हूँ तो n की value 1 लेने पे हमारा पहला energy level निकल जाएगा जैसे कि अगर मैं n की value 1 इस वाले formula में put करता हूँ तो यहाँ पर क्या होगा 2 into 1 का whole square तो यहाँ पर क्या होगा 2 होगा इसका मतब जो यहाँ पर k shell है उसमें हमारा maximum number of electron कितना आप आएगा यहाँ पर 2 आप आएगा same अगर मैं यहाँ पर second की बात करूँ अगर मैं n equal to 2 लेता हूँ और यह वाली value formula में put करता हूँ तो यहाँ पर हमारा क्या हैगा 2 into 2 का whole square तो यहाँ पर हमारा कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा तो इसका मतब जो हमारा L shell है उसमें हमारे maximum number of electrons कितने आप आएगे 8 आप आएगे same हम यहाँ पर 3 का भी निकाल पाएगे 4th का भी निकाल पाएगे और ऐसे further on आगे तक हम यहाँ पर निकाल पाएगे तो यह formula हमें यहाँ पर याद रखना है किसी भी cell में कितने maximum number of electrons आ सकते हैं अब बात कर लेते हैं यहाँ पर second point कि किसी भी atom का जो outer most shell होता है उसमें 8 electrons से जादा नहीं आएंगे जबकि उसकी capacity जादा क्यों न हो माल लो जैसे कि यहाँ पर हमारा M में क्या capacity इसकी 18 electrons की है पर इसमें 8 से जादा electrons यहाँ पर नहीं आएंगे क्या होंगे इसके जब आउटर मोस्ट और्बिट है माल लो कि इसमें हमारा यहाँ पर क्या हो रहा है इसमें 9 electrons आ रहे है क्या हो रहा है यहाँ पर इसमें 9 electrons आ रहे है तो इसका मतलब यह 8 पर satisfy होगा तो एक यहाँ पर क्या करेगा यह donate कर देगा एक यहाँ पर release कर देगा और यह 8 पर satisfy हो जाएगा तो कुल मिलाके हम इसको यहाँ पर ऐसे समझ सकते हैं जो हमारा outermost orbit है वो यहाँ पर 8 electrons लेने के बाद वो यहाँ पर क्या होगा fully satisfy हो जाएगा और वो 8 से ज़्यादा होँआ पर उसकी capacity होने के बावजूद वो यहाँ पर accommodate नहीं कर पाएगा अब बात कर लेते हैं इसके last point की तो last point में यहाँ पर बोला गया है जैसे कि हमारा यहाँ पर K shell है अगर K में यहाँ पर 1 electron है तो वो यहाँ पर क्या होगा एक electron L को नहीं दे पाएगा या L shell में नहीं जाएगा जब तक की यहाँ पर K shell पूरी तरीके से भर नहीं जाता माल लोग की हमारे पास यहाँ पर 11 electron है तो 11 electron यहाँ पर क्या होगे पहले यहाँ पर क्या होगा K पर जाएंगे हमारे 2 electrons फिर L पर जाएंगे हमारे 8 electrons उसके बाद यहाँ पर M पर जाएंगे 1 electron ऐसा नहीं है यहाँ पर K पर 2 electrons जाने के बाद M पर हमारे यहाँ पर 9 electrons आ जाएं क्योंकि जब तक यह L शेल पूरी तरीके से भरनी जाता जब तक यह M के पास नहीं जाएगा तो होप आपको 3rd point यहाँ पर clear हो गया होगा मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ जैसे कि हमारे पास यहाँ पर 11 electrons हैं तो 11 electrons सबसे पहले यहाँ पर K शेल को भरेंगे उसके बाद L को भरेंगे L के बाद अगर बसता है तो M के पास जाएंगे ऐसा नहीं है यहाँ पर K के भनने के बाद सीधा M के M शेल के पास चले जाएं इसको सबसे पहले यहाँ पर K को भरनना पड़ेगा L को भरनना पड़ेगा उसके बाद ही आगे जा पाएंगे आपको यहाँ पर इसके arrangement समझ में आ गई होंगे अगर फिर भी कोई problem रह जाती है तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं अब हम बढ़ते हैं अपने next topic के तरफ अब हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं valence electrons के बारे में उसके बाद हम यहाँ पर पढ़ेंगे valence के बारे में तो देखते हैं यहाँ पर valence electrons होता क्या है the electron present in the outer most shell of an atom are known as valence electron जो हमारा outer most shell में हमारा जो electron बच जाता है उसी को हम यहाँ पर क्या बोलते हैं valence electron बोलते हैं जैसे कि हमारा outer most shell यहाँ पर M है इसमें हमारा क्या बचा है? एक electron बचा है, तो इसका जो valence electron होगा, वो भी हमारा यहाँ पर क्या होगा? 1 होगा, इसको एक और example से समझते हैं, माल लो कि मैं यहाँ पर carbon लेता हूँ, carbon का जो हमारा electron होता है, वो हमारा यहाँ पर क्या था? वो 2 electrons की है, और L की यहाँ पर जो highest cavity है, वो यहाँ पर 8 है, पर हमारा पस इतने electrons तो बचेंगे नहीं, हमारा पस यहाँ पर सिर्फ 4 बचेंगे, तो इसका मतलब जो इसका valence electron होगा, वो यहाँ पर क्या होगा? 4 होगा, 4 इसका यहाँ पर क्या होगा? वैलेंस, electron होगा, और अब हम यहाँ पर बात कर ले थे इसके valence की, तो valence यहाँ पर क्या होती है? कभी-कभी valence electron की same होती है, और कभी-कभी यहाँ पर different होती है, हम यहाँ पर दोनों की बात करेंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पर इसकी definition पढ़ लेता हूँ, the capacity of an atom, of an element to form chemical bonds is known as its valence, तो यहाँ पर क्या होती है? वैलेंस, उसमें यहाँ पर capacity होती है, chemical bond बनाने की, उसे को यहाँ पर क्या बोलते है? वैलेंसी बोलते हैं, इसको हम यहाँ पर better example से समझ पाएंगे, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर इसकी valence की बात करूँ, carbon की, तो carbon में यहाँ पर valence electron तो यहाँ पर क्या होता है? 6 होता है, बट इसकी valence यहाँ पर क्या होगी? इसकी valence यहाँ पर satisfy कितने electrons पर हो रहा है? उस पर depend करती है, जैसे कि हमारा यहाँ पर else L है, L यहाँ पर क्या करेगा? 4 electrons लेगा, या 4 electrons यहाँ पर lose करेगा, जबी तो यहाँ पर satisfy हो पाएगा, क्योंकि जो हमारा L सेले, इसमें हमारा 8 electrons होना जरूरी है, या ये तो बिल्कुल 0 हो जाए, या इसको 8 कर ले, तो इसकी जो यहाँ पर valency होगी, वो यहाँ पर क्या होगी, 4 होगी, और यहाँ पर non metal और metal पर भी एक specific point है, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा, उस electron मतलब यहाँ पर atomic number के बराबर ही होगा, तो 11 इसका atomic number और electron दोनों ही होता है, तो यहाँ पर क्या होगा, इसमें KLM, तो इसमें जो हमारा Precis L है, वो हमारा कितना बरेगा, यह यहाँ पर chemical bond बनाने की जो capacity होती है इसी को यहाँ पर valency बोला गया है तो इसमें chemical bond जब बनेगा यहाँ पर M cell से एक electron क्या करेगा release कर देगा क्या करेगा? एक electron release कर देगा और जैसे यहाँ पर यह एक electron release करेगा और यह K और L जो शेलर वह यहाँ पर satisfy होंगे और chemical bond बन जाएगा हमारा तो इसका मतब जो यहाँ पर valency होगी वह यहाँ पर क्या होगी? इसकी 1 होगी क्योंकि इसने यहाँ पर क्या कर रहा? एक electron यहाँ पर क्या कर रहा? lose कर दिया तो कितना gain करेगा? कितना lose करेगा? उस पर ही यहाँ पर valency depend करती है किस पर depend करती है? कितना वो gain कर रहा है? कितना lose कर रहा है? अगर मैं यहाँ पर carbon की बात करूँ अगर यह carbon यहाँ पर 4 electron lose करेगा तो यह यहाँ पर 2 satisfy हो जाएगा अगर यहाँ पर 4 gain करेगा तो L satisfy हो जाएगा और यहाँ पर gain और lose पर भी यहाँ पर charge depend करता है अगर कोई element अगर electron ले रहा है तो उस पर negative charge आएगा अगर वो यहाँ पर electron किसी को दे रहा है तो उस पर positive charge आएगा तो यह भी आपको यहाँ पर याद रखना है अब मैं यहाँ प spend करता है तो सबसे पहले यहाँ पर valancy of metal की बात करें लेते हैं valancy of metal हमेशा number of valence electron के बराबर ही हो गी किसके बराबर होगी number of valence electron के बराबर होगी इसको भी मैं यहाँ पर example से समझा देता हूँ जैसे कि हमारा sodium क्या था हमारा जैसकि मैंने यहाँ पर sodium ले रखा है sodium हमारा हहाँ यहाँ पर क्या है? metal है और इसकी यहाँ पर valence electron हीलेक्ळोन होगा? m-shell का outermost orbit इसमें यहाँ पर 1 है तो इसका valence electron भी 1 होगा और जो इसकी valence होगी वो भी यहाँ पर क्या होगी, 1 होगी, same यहाँ पर magnesium के साथ होगा, magnesium यहाँ पर क्या होता है, 12 होता है, इसमें भी हमारा यहाँ पर KLM282, तो इसका यहाँ पर valence electron भी 2 होगा, और इसकी valence भी यहाँ पर क्या होगी, 2 होगी, but non-metal में यहाँ पर ऐसा नहीं होता, तो यहाँ पर मैं बा of valence electron होता है for example जैसकि मैं यहाँ पर oxygen लेता हूँ क्या लेता हूँ यहाँ पर oxygen oxygen में जो यहाँ पर electron होता है वो यहाँ पर 8 होता है मतलब 8 atomic number की बात कर लो या electron की बात कर लो same ही है और इसमें जो यहाँ पर k और l चाहल है वो हमारा कितना बरेगा, यहाँ पर k में 2 बरेगा, और l में यहाँ पर 6 बरेगा, कितना बरेगा, यहाँ पर 6 बरेगा, इसका जो हमारा यहाँ पर valence electron है, वो यहाँ पर क्या है, 6 है, बट इसकी valence यहाँ पर 6 नहीं होगी, और oxygen हमारा यहाँ पर non-metal है, तो इसकी valence यहाँ पर क्या होगी एक माइनस नंबर ओव बैर इसलेक्टोल इसमें यहां पर खोली है और इस को यहां पर क्या करना है एक माइनस नुम्भर ओव फ्याले इक्टों करना है तो इसके व sliding यहां पर क्या होगी at we at six equal to two तोा oxygen की वیgensए हैंमारी टू होगी तो होप आपको यहाँ पर difference और similarities पता चल गई होंगी similarities जब होगी जब यहाँ पर metal होगा और यहाँ पर difference यहाँ पर क्या होगा जब non-metal होगा non-metal में हमें अगर valency निकालनी है तो हमें 8 minus number of valence electron करना पड़ेगा अगर हमें valency metal की निकालनी है तो वहाँ पर बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है वो हमारा यहाँ पर valence electron के बराबर ही होगा आपको यहाँ पर दोनों चीज अच्छे से clear हो गई होगी अगर फिर भी कोई problem रह जाती है तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं अब हम चलते हैं अपने next topic की तरफ तो बात करते हैं यहाँ पर atomic number होता क्या है जो atomic number होता है वो यहाँ पर number of protons के basis पर define होता है जितना यहाँ पर number of protons होगा किसी भी atom में वो उसका यहाँ पर क्या होगा atomic number होगा तो अगर इसको यहां पर define करना पड़े तो आप क्या लिखोगे वो मैं यहां पर बता देता हूं आप लिख सकते हूं बत मैं नहीं छोड़ देता हूं तो यहां पर क्या होता है जो atomic number होता है वो यहां पर क्या होता है number of protons होता है किसे भी atom का उसी को यहां पर क्या बोला गया है atomic number बोला गया है इसको हम यहां पर example से समझते हैं अगर मैं यहां पर बात करता हूँ carbon की तो carbon का जो atomic number होता है वो हम यहां पर normally क्या लिखते हैं 6 लिखते हैं अगर हम नहीं ना भी पता हो इसका atomic number हमें यहां पर यह पता होना चांशे कि जो carbon atom होता है उसमें यहां पर कितने numbers of protons present होते हैं हो पाता है, same अगर मैं यहाँ पे helium की बात करूँ, तो helium में यहाँ पे two protons present होते two protons के वज़े से इसका जो atomic number होता है, वो यहाँ पे क्या होता है, two होता है अब आपको यहाँ पे clear होगा atomic number के बारे में, अभी तक मैंने यहाँ पे जो atomic number के बारे में बताया आपको, वो आपको ये बताया कि जितने भी वहाँ पे protons present होंगे, वो यहाँ पे atomic number के बराबर होंगे, बट यहाँ पे इसकी echo definition हो सकती है, जितने number of electrons वहाँ पे present होंगे, वो भी यहाँ पे atomic number के बराबर ही होंगे, तो इसमें आप confusion मत हो ना, तो यहाँ पे number of protons हो, यह number of electrons हो, दोनों से ही हम यहाँ पर atomic number को define कर सकते हैं इसलिए मैं यहाँ पर दो important point इसके लिद देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर atomic number of element अगर मैं atomic number के बात करूँ तो वो यहाँ पर number of protons in one atom भी हो सकता है number of protons in one atom भी हो सकता है और दूसरी चीज यहाँ पर क्या हो सकती है, number of electrons number of electrons in one neutral atom क्या होगा, यहाँ पर in one neutral atom होगा क्योंकि वो यहाँ पर neutral होना चाहिए उस पर किसी भी तरह का यहाँ पर charge नहीं होना चाहिए तो यहाँ पर इसको as a be define कर सकते हैं ओप, आपको यहाँ पर atomic number के बारे में करना पड़े तो हम यहाँ पे इसको इस तरह के से define कर सकते हैं, the sum of number of protons and number of neutrons in one atom of element, तो यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ नॉर्मली मैं यहाँ पे simple लिख देता हूँ, number of protons, number of protons plus number of neutrons, number of neutrons, तो यह हमारा यहाँ पे क्या होगा, mass number होगा, अगर मैं यहाँ पे helium की बात कर ले लिता हूँ, तो helium का यहाँ पे atomic number यहाँ पे क्या होता है, 2 होता है, इसका मतलब इसमें जो protons present होते हैं, वो यहाँ पे कितने present होते हैं, 2 protons present होते हैं, और 2 ही इसमें यहाँ पे क्या present होते हैं, तो इस वज़े से इसका जो यहाँ पे atomic mass होगा, वो यहाँ पे 4 atomic mass unit हो जाएग तो carbon का जो atomic number होता है 6 होता है इसका मतलब यहाँ पर 6 proton present होते हैं 6 proton और 6 यहाँ पर क्या present होते हैं हमारे neutron present होते हैं क्या present होते हैं neutron तो 6 और 6 मिलके यहाँ पर कितने होगे 12 हो गए तो 12 इसका यहाँ पर क्या होगा atomic mass unit होगा यह 12 U लिख सकते हैं तो carbon का जो atomic mass होता है, वो यहाँ पर क्या होता है, 12 atomic mass unit होता है, यहाँ इसको यहाँ पर हम एक तरीके से और define कर सकते हैं, जो हमारा यहाँ पर mass number होता है, जो हमारा mass number होता है, वो हमारा किसके बराबर होता है, atomic number, atomic number, plus number of neutrons, number of neutrons, ऐसा मैंने क्यों लिखा, क्योंकि जो यहाँ पर atomic number होता है, वो यहाँ पर number of protons के बराबर ही लेते हैं, protons equal to atomic number, और अगर मैं यहाँ पर इन दोनों के बीच के relationship की बात करूं, कि इसको हम यहाँ पर कैसे लिखते हैं, दोनों को अगर हमें एक साथ लिखना पड़े, तो हम यहाँ पर कैसे लिखते हैं, तो सबसे पहले हम यह हम यहाँ पर लिखेंगे atomic number, क्या लिखेंगे यहाँ पर atomic number, for example हमें यहाँ पर carbon का लिखना है, तो carbon का जो mass number होता है, वो हमारा यहाँ पर क्या होता है, 12 होता है, और atomic number यहाँ पर 6 होता है, hope आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा, दोनों के बीच का relationship, और अब हम चलते ह यहां पर आईसो टोपस की बारे में तो सबसे पहले मैं यहां पर आईसो टोपस की बात कर लेता हूं इसका यहां पर एक सिंपल डेफिनिशन है उसको मैं यहां पर डिवाइट करें लिखूंगा तो सबसे पहले मैं यहां पर आईसो टोपस की बात कर लेता हूं आईसो टोप यहाँ पर एक चीज़ different होती है और वो यहाँ पर क्या होता है इसका mass number इसमें यहाँ पर क्या होता है different mass number होता है different mass number जैसे कि आपको यहाँ पर diagram में दिख रहा होगा यहाँ पर diagram है यहाँ पर किसके है chlorine isotope के है chlorine 35 and chlorine 37 तो यह chlorine 35 और 37 यह different mass के क्यों हो पाए क्योंकि इसमें जो proton होता है वो तो यहाँ पर क्या होता है पहले वाले का atomic mass है वो यहाँ पर 35 है और दूसरे वाले का यहाँ पर क्या 37 है तो इसको आप ध्यान से समझते हैं जो isotopes होता है उसमें element भी same होता है atomic number भी same होता है बट जो mass number होता है वो यहाँ पर different होता है different number of neutrons की वज़े से यहाँ पर क्या होता है इसका जो different mass number होता है क्योंकि जो protons present होते वो यहाँ पर same होते और mass number को जब भी हम calculate करते हैं वो यहाँ पर number of protons plus number of neutrons ही करते हैं और यहाँ पर neutron की संख्या vary करने के वज़े से इसका atomic mass क्या होता है different होता है अब मैं यहाँ पर बात क कि किसकी बात कर लेता हूँ, ISO BARS की वो मैं यहाँ पर next piece पर कर लेता हूँ, अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं ISO BARS की, जो ISO BARS होते हैं वो यहाँ पर क्या होता है, इसको हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं, जो ISO BARS होते हैं, इसको भी मैं यहाँ पर part wise divide करूँगा, तो सबसे पहल यहां पर क्या होती है second चीजे यहां पर क्या होती है different atomic number होता है different atomic number और जो element होता है वो भी यहां पर क्या होता है different होता है different elements तो इसमें सिर्फ एक ही चीज़ से होती है वो है हमारा यहाँ पर mass number for example अगर मैं यहाँ पर organ और calcium की बात करूं example जरूर यह यह जिसके मैं अगर यहाँ पर organ की बात करूं और calcium की बात करूं तो organ और calcium का जो यहाँ इहां पर atomic mass होता है वह यहां Mark हूता है इसका भी यहां मे visão diagnostic होता है 40 यह होता है। यह म्मस An बट इसका यहां मेश सकते हैं इसका यहां पर18 होता है औरhero कलिसिएम का यहां पर यहां पर 20 होता है अर्जह है यह –ःफ्टल मार सकते हैं- इसका histogram ile चैनि होता है और यह आपको एक्जाम्पल से अच्छे तरीके से याद होगा जैसके हम यहाँ पर अर्गन और कैल्सियम के बात करते हैं यह हमारा यहाँ पर क्या है डिफ्रेंट इनका दोनों का 40 atomic mass unit होता है मतलब जो mass number होता है वो यहाँ पर दोनों में same होता है और यहाँ पर एक और चीज बताना चाहूंगा जो हमारा isotopes होता है उसमें यहाँ पर कुछ uses भी हमें कभी कभी पूछ लेते हैं तो isotopes के यहाँ पर पहला जो use है वो यहाँ पर क्या जो isotope uranium है uranium 235 मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जो यहाँ पर uranium 235 है वो हमारा किस में काम आता है nuclear reactor में काम आता है nuclear reactor में nuclear reactor मतलब जो electricity produce करते हैं, जो turbine चलाते हैं, उसको यहाँ पर nuclear reactor बोला जाता है, उसमें एक तरह कर यह fuel की तरही है काम करता है, किस की तरहीं काम करता है? fuel के तरिया काम करता है second जो चीज है वो हमारा किस में काम आता है isotope of cobalt cobalt का जो isotope होता है वो किस में काम आता है treatment of cancer में treatment of cancer में काम आता है treatment of cancer में काम आता है cobalt का isotope और जो तीसरा है हमारा यहां पर isotope of iodine iodine का जो isotope है वो हमारा किसमे काम आता है? Treatment of Goitry किसका Goitry? जो इहां पे गले में इहां पे बहुत बड़ा फूल जाता है, सूजन से आ जाती है वो iodine की कमे के वज़े से आती है तो यह इहां पे क्या करता है? इसका Goitry का treatment करता है वो जो बिमारी होती, जो गले में सूजन होती है, उसको यहाँ पर गोईटरी करते हैं, और वो deficiency of iodine की वज़े से होता है, आपको यहाँ पर isobars और isotopes के बारे में समझ में आ गया होगा, इस chapter के हमारे सारे topic खतम हो चुके हैं, और सारे topic का यहाँ पर मैं description में आपको link दे दूँगा,